हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं मीठी दलिया। तो तीन चार इंग्रेडिएंट से हम बनाएँगे। तो चलिए पहले स्वागत करते हैं आ, हमारे नए और पुराने फ्रेंड्स को। तो दलिया के लिए हमने ले लिया आधा लीटर दूध और एक कटोरी दलिया। ये कच्ची है, हम भुनेंगे अभी। और इनको दो हरी इलायची ले लिया, क्रश करके हम डाल देंगे। हम पहले शुरुआत में एक छोटी टीस्पून है, टीस्पून से भी छोटी है, तो एक चम्मच हम घी डाल रहे हैं। देसी घी, ऑयल जो भी है, आप अगर पसंद करते हैं तो डालिएगा, नहीं तो मत डालिएगा। और हमने दलिया को अच्छी तरह सूप वाली छन्नी में छान लिया। आप भी ऐसे कीजिएगा, थोड़ा छान करके डालिएगा, क्योंकि गंदगी होती है ना, मिट्टी विट्टी कंकड़ वगैरह है तो वो निकल जाएगा उसमें। तो इनको हम अभी क्या करेंगे, पाँच से सात मिनट एकदम धीमा स्लो फ्लेम में इन्हें भुनेंगे। अच्छी तरह खुशबू आने लगेगी ना जब तक, तब तक हम भुनेंगे। घी इसलिए डाल दिया ताकि छिपके ना कहीं पर और जले ना हमारे दलिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट इन्हें भून के हम ले लेते हैं। फिर हम दूध जब ऐड करेंगे तब आते हैं, मिलते हैं। तो अच्छी तरह इन्हें भून लीजिएगा, जैसे स्लो फ्लेम में पाँच से सात मिनट ना इन्हें भूनना ज़रूरी है, क्योंकि नहीं भुनेंगे ना स्वादिष्ट नहीं बनेंगे आपकी दलिया। तो चलिए हम अभी क्या करते हैं, इनको दूध, आधा लीटर दूध ले लिया था, दूध भी कच्ची है तो मैंने अभी ऐड कर दिया। अभी स्लो फ्लेम में यानी धीमा आंच में इनको पकने देना है पंद्रह से बीस मिनट, ठीक है। और हम क्रश करके डाल देते हैं। और थोड़े बहुत मिल्क की हमारा ज़रूरी है, शायद ज़रूरत पड़ेगी तो हम बाद में भी डाल सकते हैं। ऐड कर दिया है और आप देख सकते हैं इसको क्रश करके इस तरह हम इलायची को ना कूट लिया और क्रश करके इस तरह डाल देंगे। पूरी वीडियो देखते जाइएगा और अगर पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा।
और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा प्लीज़। और बिल्कुल सिंपल सी है, कोई दिक्कत नहीं है, स्टेप बाय स्टेप देखते जाएँगे तो पता चल जाएगा आपको। तो हम और थोड़ा बहुत जैसे सूखने लग जाएगी ना ये दलिया उबाल उबाल के तो दूध की प्रोविज़न है, अगर ज़रूरी है तो हम दूध डालेंगे। उबला हुआ दूध है हमारे और एक पतीला में तो वो वो हम ऐड कर सकते हैं कभी भी, कोई दिक्कत नहीं है। और ज़रा सा एक पिंच नमक, एक चुटकी भर नमक हम ऐड कर रहे हैं इसमें। मीठी दलिया है ना तो नमक में और दुगना टेस्ट हो जाती है इसमें, तो आपको और भी टेस्टी लगता है, लगेगा। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर ले लिया, बादाम को रोस्ट कर लिया है और किस किशमिश जो है वो हमने रोस्ट नहीं की, ऐसे ले लिया कच्चे, थोड़ा सा धो के डाल देंगे, ठीक है। और जो भी मन पसंदीदा आपकी ड्राई फ्रूट डालने हैं वो आप डाल सकते हैं और मीठा भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और नमकीन दलिया भी बनता है, उसमें काफ़ी सारे सब्ज़ी डाल करके, टमाटर डाल करके आप सीटी लगा दीजिए कुकर में, बहुत ही अच्छी तरह एकदम नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा। ये देखिए दलिया में हल्का हल्का उबाल आ रहे हैं और हम क्या करेंगे अभी धीमा स्लो फ्लेम में पकाएंगे। 10 से 15 मिनट, 20 मिनट भी लग सकता है, क्योंकि कोई कोई चूल्हा में धीमा कर दो तो एकदम धीमा हो जाती है, धीमा कर दे तो, तो कोई कोई चूल्हा में बिल्कुल मीडियम भी रहती है। तो इस तरह हम अभी उबलने लगेगा जब तक हम इन्हें चलाते रहेंगे। फिर मीठे जो दलिया है ना, मीठी दलिया को भी आप कुकर में बना सकते हैं, लेकिन कई बार मैंने कुकर में बनाया तो मीठे दलिया जो है कुकर ख़राब कर देती है, सीटी ना उसकी सीटी बॉल निकल जाती है और जब सीटी लगती है, तो इसलिए कुकर में ना बनाएं। आप इसमें तो 10 से 15 मिनट में आप कुछ भी कर रहे हैं और दूसरी साइड में खाना बना रहे हैं तो इसको रख दीजिए, आराम से बन सकता है, है ना। तो चलिए ये देखिए उबाल आ गया हमारा बातें करते करते अभी, फिर हम और स्लो कर देंगे, फिर चलते हैं। तो हमारा मीठी दलिया बनाने के रेसिपी आपने देख लिए होंगे, अगर पसंद आए तो सपोर्ट ज़रूर करिएगा। ये देखिए हमने किशमिश और थोड़ा सा बादाम को टुकड़ों में काट लिया है, क्योंकि बादाम की जो चंक्स है ना थोड़ा सा मुंह में जब चिबाते हैं बहुत ही टेस्टी लगती है, अच्छा लगता है, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा कूट के डाल दिया और थोड़ा सा मैं डेकोरेट करके लिए ऐसे दो टुकड़ा दो हिस्से में काट के रख लिया और थोड़ा सा रोस्ट करके डालें तो और भी क्रिस्पी क्रंची तो बहुत ही मज़ा आ जाती है खाने में। तो चलिए आप देख रहे हैं, इसी स्टेज में आप ना दलिया को बंद कर दीजिए। और शुगर जो है हमने हमारे हिसाब से हम डाल लेंगे, आप अपने हिसाब से डालिएगा, ठीक है। तो चलते हैं अभी नेक्स्ट। हमने जो है नेक्स्ट स्टेज में मतलब आखिरी स्टेज में आ पहुँचे हैं, ये देख सकते हैं। मैंने बोला था इसलिए रोक देने के लिए ताकि जब खाएँगे ना तब एकदम नॉर्मल हो जाएगा। ये देखिए पाँच मिनट रोकने के बाद मैं सर्व कर रही हूँ। तो आप भी बनाइए, खाइए और बच्चों को तो बहुत ही अच्छा लगते हैं, बच्चों को, बड़ों को, सबको अच्छा लगता है। तो हम थोड़ा सा डेकोरेट कर देंगे बादाम से। तो आप कैसे बना रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नमकीन दलिया भी बनाइए जिनको मीठा पसंद नहीं है, बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो नेक्स्ट मिलते हैं हम और एक नई डिश के साथ। तब तक के लिए आप अच्छा रहिए, खुश रहिए, बहुत ही सुंदर रहिए। Thank you, bye bye.